नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका अपने चैनल एस्ट्रोजिकल गुरुजी में और हमसे जुनने के लिए हमारे चैनल को सस्क्राइब कर सकते हैं और साथ में ही बिल आइकन को दबाए जिससे आगे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सकें सुरी ग्रहन लगने जा रहा ही 2020 में यानि साल का अंतिन सुरी ग्रहन इस बार जो लगेगा वो चुकि बहुत ही खास है और इस बार का सुरी ग्रहन बहुत सारे अध्भु सहयोग लेकर वियाया है इस समय ब्रह्मान में सुरी है ग्रहन के साथ साथ सनी दिव और गुरु दिव दोनों ही एक साथ चल रही है निशभंग राजयोग बना कर अब ऐसे में तमाम जो घटनाई देखे जाएंगी उसके अनुसार ग्रहों की चाल के अनुसार क्या कुछे बदलाव होगा हर किसी के जीवन में तमाम बाते जारी है लेकिन इस बार का जो ग्रहन भारती समय की अनुसार साम साथ बज कर तीर मिनेट से आरंब होगा और समाप्ती होगा मद्धे रात प्री में यानि पंद्रा दिसंबर की रात बारह बज कर तेस मिनेट पर इस ग्रहन की जो कुला होदी है लगबाग पाच घंटे की है और ग्रहन अगहन मास की क्रिस्न पक्ष की अमोस्या को लगीगा चुकिया ग्रहन खंडे ग्रास ग्रहन है और भारत में दिखाई नहीं देगा इसलिए इसका धार्मिक और जोतिस्य मना त्यान नहीं है लेकिन इस ग्रहन की चुकि कहा दिखाई देगा और कौन से लोग नियम पालन क्या करें तमाम बाती जारी है देखिए इसके साल का अंतियन सुरी ग्रहन है भले ही भारत में ना दिखे लेकिन इसका प्रभाव अमुमन पूरी वर्ड पर रहेगा इस ग्रहन को दक्षिन अफ्रीका प्रसांत महसागर मैक्सिको जैसे दीशों में दीखा जाएगा मानने नहीं होगा ग्रहन के दोरान कुछ ऐसे कारिय होती हैं जो नहीं करना चाहिए ग्रहन के समय चोकि इस बार का ग्रहन साम साथ बजे ही लग जाएगा तो कुछ नियमों का पालन जरूर करना चाहिए भले ही या ग्रहन भारत में दिखाई ना दे चोकि इसका प्रभाव पूरे दुनिया पर है और या सुर्य ग्रहन जो 15 तिसंबर 2020 की रात खत्म होगा और ग्रहन के बाद घर के मंदिरों को फिर से सुध जरूर कीजिएगा ग्रहन समापत होने के बाद घर के मंदिर में गंगा जल छेक कर सुध करना चाहिए और जो बिनिट महिलाएं हैं ग्रहन के समय पाहर निकलने से बचे अगर निकलना हो तो ऐसे मीं जीव में अपने मूँ में जीव पर तुलसी के पते रख कर निकले और पूरी अपने सरीर को अच्छे तरह से कवर कर लिए और संभव हो तो अपने गर्व पर गेरू या चंधन का लेप लगा कर ही निकल लिएगा क्योंकि इस बाहर का ग्रहन के प्रभाव इंडिया में कम है सूतक मानने नहीं होगा लेकिन कोशिस कीजिए कि आप ग्रहन समापत होने के पाल नहा ले अगले दिन नहा लेकिन जो वस्तर आपने पहने है उसको जरूर साथ पर के धूप में दीजिएगा इससे ग्रहन का निगेटी परभाव समापत हो जाता है ग्रहन के समय मंत्र जरूर जब करना चाहिए वो मंत्रे सिद्ध हो जाता है तो इस बार का जो ग्रहन है इस समय चाहिए जैसे कि आप खाना पीना खास कर नानवीज अल्कोहल गेरा से दूर रहें ब्रम्यचरिक का पलन करें इसके साथ ही बालों में कंगी करना नेल कटिंग योज करना कोई सुमंगल कारे करना जैसे चीज़े मना ही होती है और इस समय किसी भी पेर का पत्ता को तोरना ग ग्रहन का पारागेंटे पहले लगता है और इस बाहर चुकि यह सुतक भले ही इंडिया में ना लगे लेकिन इंडिया से चुब बाहर लोग है वह इंडियमों का पालन कीजिएगा और जितने भी खाने पीने की समान है समय आप तुलसी के पत्ते जरूर डाल के रखिएगा क्योंकि ग्रहन का प्रभाव रहेगा और इस ग्रहन का प्रभाव पूरे देश दुनिया पर भी परेगा चुकि 14 दिसंबर को जो साल का आकरी सुर्य ग्रहन है इस ग्रहन का प्रभाव भी हर विक्ति पर परेगा और चलिए हम जानते हैं विस्तार से देखिए इस बार का ज तो तक काल जो होगा सुरे ग्रहने के लगवाब कुछ समय चीजें नहीं करना चाहिए जैसे इस तरह भोजा ना करी गरवती महिलाओं के लिए खास कहरें इस समय अपना खास क्या लगवी काम मत किजिए अराम से बैठिये सुई में धागा मत डालिए उस भी काटना छिलना य आप गोद में एक नारियल रख कर वैठिये सर पर एक लाल चुन्दरी लेकर वैठिये और फिर हर्मान चलिशा पढ़ सकते हैं नमस सिवाय कर सकते हैं क्या प्रिमन पढ़ सकते हैं और ग्रहन को तो नंगी आंकों से नहीं देखना चाहिए नहीं तो आपके आंकों पर इसक जादा अच्छा होगा दोस्तों आपको वीडियो चुन्दर वीडियो को लाइक करें और कमेंट बॉक्स में नमस सिवाय लिखें और हमारे चाल्ट को सब्सक्राइब करें धन्यवाद दोस्ते